नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी किसानों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार की तरफ से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ ले रहे भारत के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में अट्ठारहवीं किस्त का पैसा हस्तांतरित कर दिया गया है, यानी कि pm kisan yojana की अट्ठारहवीं किस्त आ गई है। आप ऑनलाइन अपना पेंशन पेमेंट स्टेटस कैसे देख सकते हैं, किस प्रकार से ऑनलाइन चेक किया जाता है, इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने जा रही है। यदि आप भी एक किसान हैं, आपने भी अपना आवेदन प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत कराया हुआ है या आप पहले से ही इस योजना का लाभ ले रहे हैं और आप भी अपना अट्ठारहवीं किस्त का पैसा ऑनलाइन चेक करना चाहते हैं, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस समय हम आपको सीधे ही pm kisan सम्मान निधि योजना का जो ट्विटर हैंडल है उस पर लेकर आ चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, लिखा हुआ है सबसे पहले इस ट्विटर हैंडल पर, सशक्त और समृद्धि किसान आत्मनिर्भर भारत की पहचान, श्री नरेंद्र मोदी द्वारा pm kisan सम्मान निधि योजना की अठारहवीं किस्त का हस्तांतरण 5 अक्टूबर 2024 और जो जगह है वह है वासिम, यानी कि महाराष्ट्र की एक जगह है वासिम, जहां से ये डीबीटी के माध्यम से पैसा भेजा गया है। अब देखिए यहाँ पर ट्वीट किया गया है, आप पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है, माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने आज वासिम महाराष्ट्र में आयोजित किसान सम्मान सम्मेलन के दौरान pm kisan सम्मान निधि की अट्ठारहवीं किस्त के अंतर्गत 9.4 करोड़ से अधिक किसानों को 20,000 करोड़ से अधिक की धनराशि हस्तांतरण किया। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप ये एक वीडियो देख रहे हैं, जिस शॉर्ट वीडियो है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक क्लिक में क्लिक किया और देखिए यहाँ पर लिखा आ चुका है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि pm kisan, किसानों को pm kisan की अट्ठारहवीं किस्त का ट्रांसफ़र लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिए, आज आप पढ़ सकते हैं, जिसमें 9.4 इन किसानों को ये लाभ मिल चुका है। दोबारा से देखिए, थोड़ा सा यहाँ पर ये लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर साफ तौर पर लिखा आ चुका है। सम्मान की राशि पाने वाले किसानों की संख्या यहाँ पर है और धनराशि यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, अट्ठारहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफ़र किसानों के बैंक खाते में एक क्लिक में किया गया है। अब यहाँ पर ये भी आप पढ़ सकते हैं, बीस हज़ार से अधिक किसान जो राशि है वह ट्रांसफ़र की गई है। यानी दोस्तों 5 अक्टूबर 2024 में ये जो महाराष्ट्र की वासिम लोकेशन है, स्थान है, वहाँ से ये प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा एक क्लिक में ही डीबीटी के माध्यम से भारत के 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में ये पैसा ट्रांसफ़र किया गया है। अब बात यह है कि आपको ये पैसा मिला अभी तक या अभी तक आपके बैंक खाते में पैसा ट्रांसफ़र नहीं हुआ है, आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं? यदि आप देखना चाहते हैं इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा तभी जानकारी आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए वह जानकारी भी अब यहाँ पर हम आपको दे देते हैं। pm kisan सम्मान निधि योजना की 18वीं किस्त का पैसा चेक करने के लिए सबसे पहले आपको इस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है pfms, जी हाँ, ये लिखकर आपको सर्च करना है। जब आप सर्च कीजिएगा तो आपके सामने लिखा मिलेगा डीबीटी स्टेटस और बेनिफिशियरी एंड पेमेंट डिटेल, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो चुका है। बैकग्राउंड वॉइस के लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर तीन डॉट ये आपको नज़र आ रही होगी, इन तीन डॉट्स पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और देखिए यहाँ पर लिखा है डेस्कटॉप साइट, लिखा हुआ है ना। अब यहाँ पर क्लिक करके आपको अपने फ़ोन में डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेना है। हमने पहले ही ओपन की हुई है। जब आपके मोबाइल फ़ोन में डेस्कटॉप साइट ये ओपन हो जाएगी तो आपके सामने फिर कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब यहाँ पर आपको फिर तीन ये लाइन नज़र आ जाएगी, इन तीन लाइन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया, आपको लिखा मिलेगा पेमेंट स्टेटस, लिखा हुआ है ना, ये पेमेंट स्टेटस पर, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए डीबीटी स्टेटस ट्रैकर ये लिखा हुआ है, अब इस पर क्लिक कर दीजिए डीबीटी स्टेटस ट्रैकर पर। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। पढ़ सकते हैं डीबीटी स्टेटस of beneficiary and payment detail. अब यहाँ पर किसानों को अपना अट्ठारहवीं किस्त का पैसा चेक करने के लिए अट्ठारहवीं या सत्रहवीं या फिर सोलहवीं या पंद्रहवीं सभी किस्त का पैसा आप यहाँ से ही चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है एक बार। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, यहाँ से देखिए pm kisan लिखा हुआ है। अब यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और इसका चुनाव कर लीजिए।
हमने क्लिक करके चुनाव किया, जो एक्स्ट्रा ऑप्शन थे वह यहाँ से हट चुके हैं। अब यहाँ पर क्या करना है, जो किसान का रजिस्ट्रेशन नंबर है यहाँ पर इस बॉक्स में दर्ज करना है। जी हाँ, जो किसान का रजिस्ट्रेशन नंबर है। अब देखिए, आप किसी भी राज्य किसान हो, चाहे आप हरियाणा के हो, पंजाब के हो, या फिर पंजाब के हो, हरियाणा के, उत्तर प्रदेश के, दिल्ली के, झारखंड के, बिहार के, किसी भी राज्य के, तो यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करना है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज कर देते हैं और जो वर्ड वेरिफिकेशन कोड दिए गए हैं हम एज इस बॉक्स में यहाँ पर ये भी दर्ज कर देते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे हमने यहाँ पर हमने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज किया है, आपको भी दर्ज करना है, ये भी हमने दर्ज किया। और अब यहाँ पर हम सर्च के आइकन पर क्लिक कर दें। देखिए सर्च लिखा हुआ है ना, हम इस पर यहाँ पर अब क्लिक कर देते हैं। अब जैसे हमने क्लिक किया, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर हमने जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वे हाइड की हुई है, देख रहे हैं यहाँ पर। अब सबसे पहले यहाँ पर हम आपको नीचे ले चलते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन है जो हमने हाइड की हुई है। अब यहाँ पर आप स्कीम कोड के साथ देख सकते हैं जिसमें लिखा है पर्पज़ में नेम में इनकम सपोर्ट इंस्टॉलमेंट सेवनटीन, यानी कि अब तक इन किसानों को एक से लगाकर सत्रह किस्त का पैसा मिल चुका है। किस तारीख मिला है, यहाँ पर पेमेंट सक्सेस का वह तारीख नीचे दी गई है जिस तारीख में इनको मिल चुका है। बैंक रिसीव यहाँ पर चौदह लिखा हुआ है। और देखिए ये पहला स्टेप है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और छठे स्टेप में पेंशन राशि इनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो चुकी है। दो हज़ार रुपये यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं। आधार बेस्ड पेमेंट pm kisan yojana के लाभार्थियों को किया जाता है। इतना आपने समझ लिया। अब यहाँ से हम इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब देखिए, अब जैसे हमने यहाँ पर इसको ये स्क्रॉल डाउन किया, अब यहाँ पर जो लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट है यानी कि एटीन्थ इंस्टॉलमेंट की बात हो रही है, ठीक है, ये पेमेंट डिटेल यहाँ पर देख सकते हैं। अब जैसे यहाँ पर ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ चुकी है जो कि हमने हाइड की गई है। यहाँ पर आधार नंबर है दो हज़ार रुपये यहाँ पर आप लिखे देख सकते हैं और इनको सभी को आधार बेस्ड पेमेंट किया जाता है। ये पहला स्टेप, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। अब देखिए छठे स्टेप में बैंक जो राशि है ये बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जानी है। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर आपको पहले दिखाया है कि इन किसानों को अब तक एक से लगाकर सत्रह इंस्टॉलमेंट सफलतापूर्वक मिल चुकी है। अब इनको यहाँ पर आप देख रहे हैं जहाँ पर ये पहला है तो यहाँ पर ये पहला शो हो रहा है, लेकिन इनकी इन किसान की अट्ठारहवीं किस्त है। जी हाँ, ये इनकी अट्ठारहवीं किस्त कैसे पता चलेगा, यहाँ तारीख से आप पता कर सकते हैं। देखिए ये पच्चीस सितंबर यहाँ पर लिखा हुआ है और वैलिड वैलिड हो गया था ये अट्ठाईस सितंबर को। अप्रूव्ड फंड स्टेटस यहाँ पर देख सकते हैं ये कब हुआ है, ये भी अट्ठाईस को अप्रूव हुआ। अब इसके बाद जो सैंक्शन स्टेटस है ये भी एक अक्टूबर को सैंक्शन हो चुका है। और यहाँ पर देखिए बैंक रिसीव लिखा है अट्ठाईस सितंबर 2024, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पाँच अक्टूबर 2024 को डीबीटी के माध्यम से ये किस्त का पैसा 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किया है। देखिए, केंद्र सरकार की तरफ से तो ट्रांसफ़र कर दिया गया है, लेकिन भारत के 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खाते में पैसा पहुंचने में समय लगता है। हालांकि बहुत से ऐसे किसान थे जिनको 5 अक्टूबर को ही पैसा मिल चुका है, लेकिन करोड़ों किसान ऐसे हैं जिनके बैंक खाते में अभी तक ये पैसा नहीं पहुंचा। देखिए, ये पैसा पहुंचने में 7 से 10 दिन का समय लग जाता है सभी किसानों के बैंक खाते में पैसा ट्रांसफ़र होने में। यदि आपके बैंक खाते में पैसा पहुंच चुका है तो आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। यदि अभी तक नहीं पहुंचा, इस प्रकार से लिखा आ रहा है पेमेंट पेंडिंग एट बैंक, यदि ये लिखा आ रहा है तो आपको जल्द ही 2 से 4 दिनों में या एक दिन में कभी भी आपके बैंक खाते में पेंशन का, माफ़ कीजिएगा, pm kisan सम्मान निधि योजना का पैसा आपको प्राप्त हो सकता है। अब देखिए, इसी प्रकार से बहुत ही सरल तरीके से आप भी अपना जो 18वीं किस्त का पैसा है वह चेक कर सकते हैं। सबसे आसान, सबसे सरल तरीका एक यही है कि आप pfms की ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर ये अपनी 18वीं किस्त का पैसा चेक कर सकते हैं। आप अपनी 18वीं किस्त का पैसा कैसे चेक कर सकते हैं, ये तरीका हमने आपको बता दिया है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।